Class 10th से एक्सरसाइज 2.2 एनसीईआरटी का दो क्वेश्चन है हमारे सामने, 2 का थर्ड है और 4 है। 2 का थर्ड और 4, इसमें पोलिनोमियल लिखना है। दिया क्या है, ये जो दिया है फर्स्ट में यह सम ऑफ 0 दिया है और सेकंड में क्या दिया है, प्रोडक्ट ऑफ 0 दिया है। यानी कि फर्स्ट वाला क्या दिया है, अल्फा प्लस बीटा का वैल्यू दिया है 0, यानी सम ऑफ 0, और अल्फा इंटू बीटा का वैल्यू दिया है अंडर रूट 5। तो पोलिनोमियल लिखने का फॉर्मूला क्या होता है, X square minus alpha plus beta into x plus alpha into beta equal to 0। अब वैल्यू हम पुट करते हैं तो x square minus alpha plus beta का value 0 into x plus alpha into beta का value under root five equal to 0। X square ये क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा, 0 होगा, इसको हम नहीं लिखेंगे। अब plus under root five equal to 0, यानी हमारा फाइनली आंसर यही होगा। यही पॉलिनोमियल होगा जिसका सम ऑफ 0 0 आएगा और product of 0 under root five आएगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ भी फर्स्ट वाला जो होता है वह सम ऑफ 0 होगा और सेकंड वाला जो है वह प्रोडक्ट ऑफ 0 होगा, यानी alpha plus beta equal to 1, alpha into beta equal to also 1। यानी फॉर्मूला क्या होगा पॉलिनोमियल लिखने का, X square minus alpha plus beta into x plus alpha into beta equal to 0। अब वैल्यू हम पुट करते हैं तो x square minus alpha plus beta का value 1 into x plus alpha into beta का value 1 equal to 0। X square ये हो जाएगा minus x plus 1 equal to 0। इस तरह से सेकंड का आंसर होगा x square minus x plus 1 equal to 0। अगर आप इसको लिखना चाहते हैं तो आप लिख सकते हैं। जो भी अगर आपको डाउट होता है, कोई दिक्कत होता है, कोई समस्या होता है, तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं।